आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी कच्ची कैरी की बहुत ही टेस्टी, एकदम खट्टी मीठी चटपटी कैंडी की रेसिपी। इस कैंडी को बनाना ना बहुत ज़्यादा आसान होता है और ख़ास तौर पे ये बच्चों को बहुत पसंद आती है। आप इन्हें स्टोर करके भी रख सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती हैं। तो चलिए फिर इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इन कैंडी को बनाने के लिए यहाँ पे मैंने ले लिए हैं दो मीडियम साइज़ के कच्चे आम। सबसे पहले क्या करेंगे, इसे बढ़िया से धो लेंगे और पोंछ लेंगे और उसके बाद ना इसे छील के तैयार कर लेंगे। तो दोस्तों, कच्चे आम की खट्टी मीठी कैंडी बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान होता है। साथ ही साथ आप बना के इसे दो चार महीने के लिए स्टोर भी कर सकते हैं। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। ख़ास तौर पे बच्चों को बहुत अच्छी लगती है। आप बना के ना इसे बाहर ही स्टोर करें या फिर आप डाइनिंग टेबल पे रख दें। उससे क्या होगा, जब भी बच्चे खाना खाएंगे उसके बाद एक कैंडी ले लेंगे। इस तरह बच्चे इन्हें एंजॉय कर सकते हैं। और साथ ही साथ अगर आपको किसी बच्चे की बर्थडे पार्टी में जाना है ना, तो भी इन कैंडी को आप अच्छे से रैप करके बच्चों को गिफ्ट दे सकते हैं। बच्चों को ये बेहद बेहद पसंद आएंगी। तो चलिए यहाँ पे सभी कच्चे आम को मैंने बढ़िया से काट लिया है और काटने के बाद ना अब इनके छोटे-छोटे पीस कर लेंगे। क्योंकि यहाँ पे छोटे-छोटे पीस मैं इसलिए कर रही हूँ, इसे हम ग्राइंडिंग जार में डाल के ना अभी पीसेंगे। तो जब हम छोटे पीस कर लेंगे तो ये बढ़िया से ग्राइंड हो जाएगा, उसका कोई भी चंक्स वगैरह उसमें नहीं रहेगा। तो लीजिए यहाँ पे सारी कच्ची कैरी को मैंने छोटे-छोटे पीसों में कट कर लिया है। अब इसके बाद हम लेंगे एक ग्राइंडिंग जार और सारी कच्ची कैरी को उठा के ना इसमें डाल देंगे और ढक्कन लगा के इसे बढ़िया से स्मूथ पीस के तैयार कर लेंगे। बट आपको ध्यान रखना है, यहाँ पे आपको ना पानी वगैरह कुछ भी इसमें ऐड नहीं करना है। बिना पानी के ही आपको इसे पीस के तैयार करना है। अगर आप इसमें पानी डाल के इसे पीसेंगे ना तो हमारी जो कैंडी बनेगी वो लंबे टाइम तक नहीं चल पाएंगी। तो अगर आप चाहते हैं कि आपकी कैंडी जो है लंबे टाइम तक चलें, आप उन्हें लंबे टाइम तक स्टोर करना चाहते हैं, तो आप इसमें पानी बिल्कुल भी ऐड ना करें। तो देखिए यहाँ पे कच्ची कैरी का पल्प बहुत अच्छे से बन के तैयार हो गया है। एक दो बार मैंने बीच बीच में ना इसे चम्मच से चला दिया था, जिससे कि बहुत अच्छे से पिस गया है। अब उसके बाद हम लेंगे एक पैन और पैन को रखेंगे गैस पे। अब उसमें ना हम डालेंगे एक चम्मच भर के देसी घी और अच्छे से इसे मेल्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे ना देसी घी डालना ऑप्शनल है, बट अगर आप डालेंगे तो इसमें अच्छा फ्लेवर भी आएगा। साथ में ही ये जो कच्ची कैरी का पल्प है ना, ये बिल्कुल भी तले पे लगेगा नहीं। अब उसके बाद इसमें डालेंगे एक चुटकी हींग और हींग को अच्छे से यहाँ पे मिक्स कर लेंगे। अब डाल देंगे इसमें साथ में ही कच्ची कैरी का पल्प। तो अगर आपके पल्प में ना थोड़े बहुत चंक्स रह गए हों तो आप एक बार इसे छान ज़रूर लें। बट यहाँ पे मैंने जो ये पल्प बनाया ना, ये बहुत अच्छे से ग्राइंड हो गया है, इसमें कोई भी चंक्स नहीं है। तो इसीलिए मैंने इसे डायरेक्ट पैन में डाल दिया है और उसके बाद अब इसे हम कंटिन्यू चलाते हुए बढ़िया से पका लेंगे।
तो इसे अच्छे से पकाने के लिए हमें पाँच से सात मिनट का समय आराम से लग जाएगा। तो यहाँ पे गैस की फ्लेम को मैंने कम कर दिया है और इधर ना एक इसके लिए मसाला तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले लेंगे आधा चम्मच भर के नमक, साथ में ही वन फोर्थ चम्मच भर के काला नमक और उसी के साथ यहाँ पे डालेंगे हम थोड़ा सा भुना हुआ जीरा। अब यहाँ पे कैंडी को थोड़ा सा और चटपटा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे चुटकी भर काली मिर्च का पाउडर ऐड कर दिया है और साथ में ही यहाँ पे ना थोड़ा सा गरम मसाला भी डाल दिया है। तो आप चाहें तो यहाँ पे गरम मसाला स्किप कर सकते हैं। अब यहाँ पे सभी मसालों को बढ़िया से मिक्स कर लेंगे और उठा के इसे फ़िलहाल साइड में रख देंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारा जो आम का पल्प है ना, वो अच्छे से ड्राई हो गया है और काफ़ी देर से ये पक भी रहा है। तो अब इस स्टेज पे हम इसमें ऐड करेंगे चीनी। तो यहाँ पे मैंने आधा कप भर के इसमें चीनी डाल दी है और चीनी डालने के बाद अब दोबारा से मीडियम टू लो फ्लेम पे इसे बढ़िया से हम पकाएँगे। वैसे अगर आप चाहें तो यहाँ पे चीनी की जगह पे ना गुड़ का यूज़ भी कर सकते हैं। गुड़ डाल के भी ये बहुत अच्छी बनती हैं। तो यहाँ पे चॉइस आपकी है, आप चाहें तो इसमें गुड़ डालें या फिर चीनी। अब यहाँ पे दोनों को अच्छे से मिक्स कर लें, दोनों को अच्छे से पका लें जब तक कि चीनी इसमें बढ़िया से डिज़ोल्व ना हो जाए। और उसके बाद अब इसमें ऐड करेंगे हम मसाला। तो यहाँ पे मसाला डालने के बाद अच्छे से इसे मिक्स करें और इसे ना अभी और पकाना है, क्योंकि इसे हमें थोड़ा सा अभी ड्राई और करना है, क्योंकि अभी हमने इसमें चीनी ऐड की थी ना, चीनी डालने की वजह से ये थोड़ा सा लूज़ हो जाता है। तो यहाँ पे आपको बिल्कुल भी जल्दीबाजी नहीं करनी है, मीडियम टू लो फ्लेम करके इसे बढ़िया से आप यहाँ पे पका लें जब तक ये थोड़ा सा थिक ना हो जाए। चलिए तो इसकी गैस को मैंने फ़िलहाल कम कर दिया है और चलते हैं हम आगे। तो यहाँ पे मैंने छोटे वाला मिक्सी का जार ले लिया है, उसमें हम डालेंगे पाँच से छः चम्मच चीनी और साथ में ही हम यहाँ पे डालेंगे थोड़ा सा ग्रीन food कलर। अब ढक्कन लगा के दोनों को अच्छे से पीस के यहाँ पे तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे मेरे पास ना ड्राई वाला food कलर था, इसीलिए चीनी पे ना बढ़िया सा ग्रीन कलर नहीं आया है। बट अगर आपके पास जेल कलर है ना तो एक बूंद आप वो इसमें ऐड कर दें और उसके बाद इसे पीस लें, उससे ना चीनी पे बहुत बढ़िया ग्रीन कलर आ जाएगा। तो यहाँ पे ना थोड़ा सा ग्रीन कलर मैंने इसमें भी डाल दिया है, क्योंकि कच्ची कैरी की हम कैंडी बनाने वाले हैं तो लगना चाहिए ना कि ग्रीन कलर की है, इसीलिए मैंने एक पिंच इसमें ग्रीन food कलर डाल दिया है और बढ़िया से इसे मिक्स करके पका लिया है। अब हमारा मिक्स बिल्कुल तैयार है। यहाँ पे हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो यहाँ पे प्लेट में ट्रांसफ़र करने से पहले उसमें आप थोड़ा सा ना घी लगा लें, जिससे कि ये मिक्स बिल्कुल भी इस पर चिपकेगा नहीं। तो अब इस मिक्स को अच्छे से प्लेट में फैला देंगे और आधा से पौने घंटा तक ऐसे ही छोड़ देंगे, जिससे क्या होगा, मिक्स अच्छी तरह से ठंडा भी हो जाएगा और थोड़ा सा हार्ड भी हो जाएगा, जिससे कि हम बढ़िया से इसकी कैंडी बना पाएंगे, उसे बढ़िया सी शेप दे पाएंगे। तो चलिए जब ये ठंडा हो जाएगा उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ।
तो लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ये बहुत अच्छे से ठंडा हो गया है। अब क्या करेंगे, अच्छे से इसे उलट पुलट देंगे। और देखिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये पहले से कितना ज़्यादा हार्ड हो गया है, अच्छे से ये सेट हो गया है कि अब इसकी हम बढ़िया से कैंडी बना पाएंगे। तो चलिए यहाँ पे कैंडी बनाने के लिए थोड़ा सा मिक्स हम हाथ में लेंगे और अच्छे से घुमाते हुए इसकी छोटी सी एक गोली बना के तैयार कर लेंगे। लेकिन कैंडी बनाने से पहले अपने हाथों को बढ़िया से आप घी से या फिर ऑयल से ग्रीस कर लें, जिससे क्या होगा, ये मिक्स हाथों में बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। उसके बाद हमने जो पीस के रखी है चीनी, उसमें इसे बढ़िया से कोट कर देंगे और एक प्लेट में रखते जाएंगे। बस इसी तरह सारी कैंडी को हम बना के रख लेंगे। तो देखा फ्रेंड्स, आपने कैंडी को बनाना कितना कितना ज़्यादा इजी है और ये बच्चों को ना बहुत अच्छी लगती हैं। तो अगर आपने कभी भी कच्ची कैरी की कैंडी नहीं बनाई है तो एक बार आप इन्हें ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और दोस्तों, अगर आपने यहाँ तक वीडियो देख ली है, मतलब आपको वीडियो अच्छी लग रही है, और अगर वीडियो अच्छी लग रही है और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ नीचे जाके एक लाइक का बटन दिया हुआ है, उसे लाइक ज़रूर करें। साथ ही इस वीडियो को अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे सारी कैंडी को मैंने एक साथ बना के प्लेट में रख लिया है और उसके बाद ना इसे बोल में हम डालते जाएंगे और बढ़िया से इसके ऊपर चीनी की कोटिंग कर लेंगे। तो यहाँ पे ना चीनी को पीसते टाइम मैंने इसमें food कलर ऐड किया था, बट ऐसा कुछ ज़रूरी नहीं है, आप बिना food कलर यूज़ करे भी इसे बना सकते हैं। टेस्ट में कोई भी डिफरेंस नहीं आएगा, खाने में तो ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है फ्रेंड्स। जैसी कैंडी आप मार्केट से लेके आते हैं ना, खट्टी मीठी चटपटी, बिल्कुल उसी फ्लेवर में ये बन के तैयार होती हैं। तो एक बार आप ये ज़रूर बनाइएगा। तो लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पे सारी कैंडी बिल्कुल रेडी हो गई हैं। आप इन्हें किसी भी एयर टाइट डब्बे में भर के स्टोर कर सकते हैं, ये बिल्कुल भी नहीं होंगी ख़राब। तो दोस्तों, अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, साथ में ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं आपसे मिलती हूँ एक नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.